दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी अपनी तानाशाही के चलते हर किसी चीज को कुचल देना चाहती है। वो कुचल देना चाहती है संविधान को, वो कुचल देना चाहती है विपक्ष को, वो कुचल देना चाहती है हर एक उस आवाज को जो उसके खिलाफ बुलंदी से उठती है, जिसकी तस्वीर समय-समय पर लोगों के सामने आती रहती है, जहां वो सिर्फ और सिर्फ विपक्ष के नेताओं के ऊपर ही कार्रवाई करती हुई दिखाई देती है, जहां विपक्ष के कई नेताओं को जेल की सलाखों के पीछे भेजने का काम किया गया है। कुछ अभी भी जेल की सलाखों के पीछे हैं तो कुछ को सिर्फ मुसलमान होने की वजह से टारगेट किया गया है, जिसकी फहरिस्त लगातार लंबी होती जा रही है और इसी फहरिस्त में अमानतुल्लाह खान का भी नाम छिपा हुआ नहीं है। जहां कल छह घंटे तक सर्च ऑपरेशन चलाने के बाद जब ईडी को अमानतुल्लाह खान के घर से कुछ बरामद नहीं हुआ तो छह घंटे बाद उनकी गिरफ्तारी दिखाई गई और छह घंटे की गिरफ्तारी के बाद आनन फानन में उन्हें आधी रात को कोर्ट के अंदर पेश भी करना पड़ा और आधी ही रात को चार दिन की रिमांड भी दे दी गई, जिसकी तस्वीर लोगों के सामने आ रही है। और इतने आनन फानन में तो कोई देश की अदालत की कार्रवाई नहीं होती जितनी जल्दी विपक्ष के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई बैठा दी जाती है, जो सिर्फ और सिर्फ अपने तानाशाही रवैये के चलते हर चीज को अपने अवसर में बदलने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी कर रही है। जहां यह बताया गया कि दो एफआईआर के आधार पर अमानतुल्लाह खान पर यह कार्रवाई की गई है। आप विधायक की गिरफ्तारी पर सियासी घमासान मच चुका है। जहां यह बताया गया कि ईडी ने आप विधायक अमानतुल्लाह खान के खिलाफ गिरफ्तारी की कार्रवाई दो अलग-अलग एफआईआर के आधार पर की है। पहली एफआईआर सीबीआई ने वक्फ बोर्ड से संबंधित अनियमितताओं की दर्ज की थी, जबकि दूसरी दिल्ली के भ्रष्टाचार एसीबी ने आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में दर्ज की थी। राउज एवेन्यू कोर्ट ने सोमवार रात को आप विधायक अमानतुल्लाह खान को चार दिन की ईडी हिरासत में भेज दिया है। अब सोचिए कि छह घंटे की पूछताछ के बाद, छह घंटे के सर्च ऑपरेशन के बाद जब खुद कुछ अमानतुल्लाह खान के घर से नहीं निकला तो अमानतुल्लाह खान की गिरफ्तारी दिखाई जाती है और आनन फानन में अदालतें, कोर्ट, वकील, माय लॉर्ड सबको बैठा दिया जाता है, जो कि सत्ता का दुरुपयोग करती हुई भारतीय जनता पार्टी अक्सर दिखाई दे रही है। जहां ईडी के वकील ने कोर्ट में कहा कि पूछताछ में अमानतुल्लाह खान ने एजेंसी को भटकाने का प्रयास किया, उन्हें 14 समन भेजे गए, वे सिर्फ एक बार वे भी सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर ईडी के सामने पेश हुए। जहां ये बताया गया अमानतुल्लाह खान के आवास पर छापे के दौरान केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल और दिल्ली पुलिस की टीमें मौजूद रहीं। इस दौरान का एक वीडियो भी वायरल हुआ जिसमें अमानतुल्लाह खान अपनी सास के बिस्तर के बगल में बैठे हैं। उनकी सास का हाल ही हाल में ही ऑपरेशन हुआ है। एक अन्य वीडियो में अमानतुल्लाह खान अपने घर के दरवाजे के बाहर खड़े ईडी अधिकारी से बात करते सुने जा सकते हैं। हालांकि वीडियो की सत्यता की पुष्टि नहीं की जा सकती। जहां ये साफ तौर पर अमानतुल्लाह खान के परिवार को किस तरीके से प्रेशराइज किया गया, ये तस्वीर देश की जनता ने बखूबी देखी कि आधी रात को या तो इन्हें उठाने की जरूरत पड़ रही है या सुबह सुबह जब लोगों की आंख नहीं खुलती उस समय ईडी पहुंच जाती है घर पर तफ्तीश करने के लिए, जो कि कई सारे सवाल बार-बार खड़े होते हैं। जहां यह बताया गया कि ईडी का आरोप है कि अमानतुल्लाह खान ने दिल्ली वक्फ बोर्ड ने अवैध भर्तियों पर भारी भरकम रिश्वत ली और पैसे को करीबियों के नाम पर संपत्तियों में निवेश किया। अमानतुल्लाह खान दिल्ली वक्फ बोर्ड में 2018 से 22 तक सदस्य थे। ईडी का आरोप है कि उन्होंने अनियमितताओं को अंजाम दिया। अब जिस गिरफ्त जिस चीज को लेकर के गिरफ्तारी हुई है उसमें यह साफ तौर पर देखा जा सकता है कि कभी ईडी ये बताता है कि साहब 15 लोगों को दिया है, कभी दूसरे हलफनामे में 10 लोगों का जिक्र करता है। ईडी खुद ही डिसाइड नहीं कर पा रहा कि आखिरकार कितने लोगों को नौकरी देने के लिए जालसाजी अमानतुल्लाह खान ने की और ना ही ईडी किन लोगों के साथ जालसाजी की, क्योंकि जिनको नौकरी देने के नाम पर जालसाजी का आरोप लगाया जा रहा है वो लोगों को सामने नहीं ला पाया ईडी, जो कि कई बार की पूछताछ के बाद ये तस्वीरें लोगों के सामने आई। जहां प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने दिल्ली वक्फ बोर्ड की अनियमितताओं और भ्रष्टाचार के मामलों में ओखला के विधायक अमानतुल्लाह खान की गिरफ्तारी पर आपको निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अमानतुल्लाह खान की गिरफ्तारी आप सरकार के भ्रष्टाचार की गहरी जड़ों का एक और स्पष्ट उदाहरण है। ईडी ने उनके निवास पर छापेमारी के बाद गिरफ्तारी ने आप शासन में व्यापक भ्रष्टाचार के प्रमाण पेश किए हैं।
जो कि ये बताता है कि ये ये आरोप लगाए गए। तो वहीं संजय सिंह ने हर चीज का जवाब बखूबी दिया, जहां संजय सिंह अपने नेता अमानतुल्लाह खान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़े हुए दिखाई दिए, जहां संजय सिंह ने आरोप लगाते हुए कहा कि अमानतुल्लाह खान और उनके परिवार के साथ ईडी और दिल्ली पुलिस ने गलत व्यवहार किया। केवल अमानतुल्लाह खान को अपमानित करने के लिए एक छोटे से घर में, में बार-बार छापेमारी की जा रही है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में हैं, सत्येंद्र जैन जेल में हैं, उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और संजय सिंह जेल से बाहर आए हैं, इसलिए आम आदमी पार्टी को डराने के लिए अब अमानतुल्लाह खान को जेल की सलाखों के पीछे डाला जा रहा है। अमानतुल्लाह खान ने ओखला विधानसभा की जनता से अपील करते हुए कहा था कि आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है, क्षेत्र का कोई काम नहीं रुकेगा, सभी रुके हुए काम पूरी पार्टी मिलकर पूरा कराएगी। इन लोगों से टूटने वाले नहीं हैं और ना ही झुकने वाले हैं, न डरने वाले हैं। अमानतुल्लाह खान ने कहा कि वो बिल्कुल बेकसूर हैं, उन्हें न्याय व्यवस्था पर भरोसा है। जिस तरह पहले इंसाफ मिला, इस बार भी उन्हें इंसाफ मिलेगा। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि देश की कानून का शासन चलता है, कोई भी भ्रष्टाचार करेगा तो उसे जवाब देना पड़ेगा। जांच एजेंसियों अपना काम कर रही हैं। सचदेवा ने पूछा कि जांच एजेंसियां अपना काम कर रही हैं तो फिर आम आदमी पार्टी के नेताओं में इतनी घबराहट क्यों है? जहां भारतीय जनता पार्टी से सीधा सवाल पूछा जा रहा है कि सिर्फ विपक्ष के नेताओं ने ही भ्रष्टाचार किए हैं। भारतीय जनता पार्टी में पल रहे उन भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचारी नेताओं के ऊपर कब हंटर चलेगा, कब उन्हें जेल की सलाखों के पीछे डालने का काम किया जाएगा? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास तो ऐसा डिटर्जेंट है कि कोई कितना भी बड़ा भ्रष्टाचारी क्यों ना हो, वो एक बार भाजपा में जाएगा तो वो बेदाग होकर के वापस निकलेगा।